फाइन ब्रेकिंग वेस के एकदम करीब आ चुके हैं, आप तालियों के गड़गड़ाहत को सिंख सकते हैं कि हम लोगों ने तीसरे चरण को भी बहुत ही सखलता पुर्वक हासिल कर लिया है और अभी हम वर्टिकल डिसेंट फेज में आ चुके हैं जिसकी सुरुवात भी बह आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि लाइंडर क्या हाइट लागातार कम होता जा रहा है इस समय हम लैंडिंग साइट के जस्ट ऊपर हैं और इस समय इसकी उचाई लगभग लगभग चैसो मीटर के आसपास है इस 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 स्थेज के दोरान लगभग एक चो पचास मीटर के उचाई पे पहुचने के बाद लैंडर अगेन लगभग बीस से बाईस से के लिए होरिंग करेगा अे वॉरookie बाद बाद दोंड आट शृरा इस अवर्टिल के ल बस्चेत को लाथ कि अ रोगव बेंगग एक at कारण gestos को ऊ्युटान lij there टो सबस्थम जजब के लॉग बंडें़ अटिर दो तो टो रहौर स्थेस, युझे टो उजजब हैं जी हाँ अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं यह जो पत्निर धारित किया गया है लेंडर पूरी तरह से उसी को ही फालो कर रहा है इस समय हम लगभग 200 मीटर की हाइट से भी कम आ चुके हैं अब हमें देख सकते हैं कि हम लगभग लगभग 150 मीटर की उचाई पे हैं चंद्रमा के सताप से जी हाँ आप इस तालियों के गड़गड़ा हट को सुन सकते हैं जो कि सेकेंड हावरी फेस के कम्पलीट होने के बाद इन सारे बैग्यानिकों के द्वारा की जा रही है जी हाँ अगर अगर थिर से ध्यान से देखें तो आल्टीट्यूट पुना कम होता जा रहा है अभी हम लोग लगभग लगभग 135 मीटर की उचाई पे हैं अभी आप यह देख सकते हैं कि लैंडर की उचाई लगभग 75 मीटर के आसपास बची हुई है थीरे धीरे लेंडर की वेग बान को कम किया जा रहा है और हम अब लगभग पचास मीटर से भी कम आ चुके हैं। स्क्रीन पर देख सकते हैं कि हम पाव लाइंडर माडूल।